प्राचार राइकी आर्वधी कालेज प्रत्ना बोल रहा हूं आपके चैनल के माध्यम से करोना के बारे में आम लोगों को कुछ जानकारी देना चाहता हूं इससामानले नियुदा होते हूं इससे समयन में बहुत लोगों को जानकारी हो गई हैं। हो रहा है और लोगों को जो है सामानमे खासी सरदी बुखार और लोगों को एक आसंका हो रही है या सबसे पहले तो यह देख लेंकर जो है कि सरदी, खासी बुखार जो है जहां शेंब बनती हैं वहां जाच कराकर के ही क्लियर होना किए कि करोना है कि नहीं है यह देखा जा रहा है कि करोने की जितने संदिग्द मरीज हैं उसमें से 2, 4, 5, 10% ही करोना के से actual संकर्मित हो रहे हैं गम्रेज होने के बाद आप जानते हैं कि इसमें यह भी कहूंगा कि भाय संकुछ नहीं होना चाहिए लोगों को है कि मैं कैसे कहूं कि करोना हो गया या करोना होने के बाद मैं कैसे अपने को सरभाइब करूगा तो सरकार की तरफ से व्यवस्ता काफी है और हम सब्सक्राइब कि वह सफल ब्यवस्ता है आप देखे होंगे कि देख देश में जितना संकर्माणतार जो मरीज मिले हुए हैं उसे में बहुत कम लोगों को जो है आई डिंटीपाई हो पाया है और जो आई डिंटीपाई हुए उसमें से काफी लोग ठीक भी हुए हैं और बिहार में तो अभ बाद डाक्टर से इससे बचाओ के लिए ज्यादे सचेश्ट रहना है चुकि यह हम लोग रीटू संदी कहते हैं कि आप जानते हैं कि मौसम में बदलाव हो रहा है तो इस मौसम में बदलाव के कारण भी जो है सर्दी जो काम खासी होता है और इसी में से कुछ इंफेक्श पूरे ओल इंडिया पर देखा गया है जो है हमारी गौर्वर्मेंट अपनिया कि आयूस मेंश्टी उसके तरफ से भी एडवाजरी जो है हुआ है यह तो रोग पति रोधक च्छमता को बढ़ाया जाए जो है उसको खम नहोंने लिया जाए तो इसमें गिलोय का नाम होगा टीक आती है संज्वियोनी जो है नादी होता है इसको अगर लिया जाए तो हम सोह जैते है कि इससे होगा फिसे जो है तो यह भी इस से काफी बुझा होने की सम्हंगा है और यह चुकि नाक और मूह के माध्यम से होने वाला विशेश रूम से यह वैसे तो कहीं भी हो सकता है, लेकिन संकरमान की प्रिक्रिया है और नाक में उसे होता है, तो हम लोग च्छण बिंदू तेल आता है अगर उसका दोनों नाक में डाला जाए और उसी को डालतर के गार्गलिंग किया जो है कि जिसको हम लोग गलाला या कुला काते हैं तो भी काफी हद तक यह है जो है और गरम-गरम विशेश रुप से जो है उस रोधक हम लोग काते ह अबढाल है जो है कि जो है वो चाय के तरह जो भी हो है की गरम पे-पदात गरम खाना का पर यूब करें चो है समय पर खाएं जो है ऑर गंड़गी से जो हम बचे स्थिता का ध्यान लेखें तो यह सब करने से माध्यम से लोगों को आवेर्नेस दिया जाए तो हम समय से बहत तो यह भी एक बहुत बड़ा पंच्छोल जो है बजार में आपको जो है मिल जाता है पंच्छोल के नाम से तो इसका अगर काहा सिंपल बनाकर के लिए आया है तो सबसे बेहतर हम सुए तहीं की बेहतर ही आइठो सकता है धन्यवाद जो है